आप देख रहे हैं भुझपुर दर्शन न्यूज खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेंगा आइकॉन को दबाए न्यूज को देखने के लिए कोरोना मरीजों की सहता को लेकर कई संस्था भी अब आगे आने लगी है इस समय सबसे ज़्यादा मरीजों की समस्या है ओ है आक्सीजन की जिसमें कई कोरोना मरीज ऐसे हैं जो आक्सीजन को लेकर काफी ही समस्या से जूज रहे हैं आक्सीजन के कारण मरीजों की मौत ना हो इस उदिश से रोटरी कलब ऑफ आरा की ओर से रोटरी आक्सीजन बैंक के माध्यम से जरूरत मंदों के बीच नेशुल्क आक्सीजन उपलब्ध कराई जा रही है कोरोना मरीजों के परिजन को आक्सीजन सिलिंडर देते हुए रोटरी कलब के अध्यक्ष पंकज कुमार प्रभाकर ने कहा कि आक्सीजन की कोई कमी नहीं होने देंगे हम लोगों को पहले तो अपने घर में रहना है, दूसरा हम लोगों को गरम पानी पीते रहना है, गरम पानी का इस्तमाल वश्य करना है, भाफ लेना नितान तवर्शक्त है, और थोड़ा सा अगर सुझ बुझ के साथ काम किया जाए तो यह कोई बड़ी चीज नहीं है, अगर हम लोग गरम पानी पीते हैं, भाफ लेते हैं और हाथ दोते हैं, थोड़ा सा डिस्टेंसिंग मना के रखते हैं, मास्क का इस्तमाल करते हैं, इतना ही काफी है भाई हम लोगों के लिए इससे जादा का जरूत नहीं